गूगल मैप हुआ पुराना अब मेड इन इंडिया नाविक पहुंचाएगा मंजिल तक जब भी हम किसी अंजान जगह पर जाते हैं और रास्ता भटक जाते हैं तो हमारे जेहन में सबसे पहले ख्याल आता है गूगल मैप का जिसकी मदद से हम बिना किसी से पूचे अपनी डेस्टिनेशन तक आसानी से पहुंच जाते हैं लेकिन अब आपको अपनी मंजिल तक पहुंचने के लिए गूगल मैप पर डिपेंड नहीं रहना पड़ेगा बलकी सिर्फ एक ख्लिक पर आप देसी डिजिटल मैप नाविक के सहारे अपनी मंजिल तक का सफर तै कर पाएंगे इस्रो और इट डिपार्टमेंट ने मिलकर किया तैयार भारतिय अंतरिक शनुसंधान संगठन, इस्रो और Information Technology इट डिपार्टमेंट ने मिलकर भारतिय अक्षेत्रिय नेविगेशन सैटेलाइट सिस्टम का काम कर रहे हैं ये प्रोजेक्ट अपने अंतिम चरण में है इसे नाविक नाम दिया गया है क्यूं पढ़ी नाविक की जरूरत चीन ने सुरक्षा कारणों से Google पर बैन लगा रखा है माना जा रहा है कि इंडिया भी सुरक्षा कारणों के लिहाज से ही अपना Digital Map लेकर आ रहा है इस प्रोजेक्ट से जुड़े एक अधिकारी के मुताबिक Google और नाविक मैप के इस्तेमाल के तरीके में कोई अंतर नहीं होगा इसे ना सिर्फ भारत में बलकी भूटान, पाकिस्तान और श्रीलंका जैसे पडोसी देशों में भी इस्तेमाल किया जा सकेगा 2013 में हुई थी शुरुआत इसरों नाविक के लिए साल 2013 में पहली बार सैटेलाइट आयार एनसे से कंतरिक्ष में भीजा था अभी तक साथ सैटेलाइट के जरिये नाविक के लिए जरूरी इंफोमेशन सिस्टम तयार किया जा चुका है इसे ज्यादा सही और सटीक बनाने के लिए सैटेलाइट की संख्या साथ सेकंड बढ़ा कर ग्यारह करने की योजना है इस साल के आखिर तक इसके सारे टेस्ट पूरे हो जाएंगे उमीद है कि अगले साल इसे आम आदमी तक उपलब्द कराया जा सकेगा कीकी न्यूज में अब तक इतना ही आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूले और हमारा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाद